मैं बिल्कुल इससे सहमत नहीं हूँ। वो मेरे संरक्षण में पढ़े, साक्ष्य चाहिए, यूपी बोर्ड से हाई स्कूल का साक्ष्य मिल सकता है, कॉलेज में जाकर के लोग देख लें, उनके साथ जो पढ़े उन लोगों से मिलवा सकता हूँ मैं। महंत जी के ऊपर और भी जो आरोप लगाया गया था कि घर पे
अच्छा, ए, एक सव, एक सवाल और है कि महंत नरेंद्र गिरी जब पढ़ाई करते थे तो एक आप उनके गार्जियन के तौर पर थे जो है वो पढ़ने लिखने में कैसे थे वो?
नहीं, महंत जी पढ़ने लिखने में अच्छे थे, वो वो अच्छे थे और सबसे बड़ी चीज़ था उनके अंदर सेवा भाव बहुत था और वो भजन कीर्तन में बड़ा वो लेते थे। हमारे पिताजी के सबसे विश्वासी थे अपने नाना के वो जो है।
अच्छा, जो सुसाइड नोट वायरल हो रहा है, सामने आया है, आपने तो आप तक भी पहुंचा होगा, आपने भी देखा होगा, हमारे चैनल पर देखा होगा आपने, आपको लगता है कि वो इस तरीके का सुसाइड नोट लिख सकते थे या जो लोग दावा कह रहे हैं कि वो लिख ही नहीं सकते थे?
नहीं, लिख ही नहीं सकते थे, ये तो गलत है। और जहाँ तक सुसाइड नोट की बात है, मैं आपसे बताऊं कि उनके अंदर क्या बात थी। मेरी उनकी पंद्रह या सोलह तारीख को बात हुई थी। मैंने एक किताब लिखी थी, उसके लिए मैं वो आपको इसके पहले मैं एक मिनट के लिए बता दूं कि जब वो घर छोड़ के अस्सी इक्यासी में गए, उसके बाद दो हज़ार एक के कुंभ में वो आए और कहीं से मेरा नंबर लेकर के मुझको फ़ोन किया कि मैं महंत नरेंद्र गिरी बोल रहा हूँ। तो मैंने कहा कि मैं किसी महंत को नहीं जानता, कौन बोल रहे हो? तो कहीं वो हंसते हुए घर के नाम से बोले कि मामा मैं बुद्धू बोल रहा हूँ, सन्यासी हो गया हूँ।
मतलब उनका जो घर का नाम था वो बुद्धू था।
बुद्धू था और कहे कि मैं आपसे मिलने आना चाहता हूँ क्योंकि अंतिम जो हमारा वो रह गया सन्यास।
मतलब आप कह रहे हैं वो सिर्फ नाम के बुद्धू थे जबकि पढ़े लिखे थे।
पढ़े लिखे थे और बड़े टैलेंटेड थे वो जो है, बहुत ही टैलेंटेड थे पढ़ने लिखने में। हर इस उसमें डिबेट में भाग लेना, अपना कहानी निबंध प्रतियोगिता में भाग लेना, इन सब चीज़ों में वो हमेशा आगे रहते थे। ये सब बातें बिल्कुल अनर्गल हैं, को पढ़े लिखे नहीं थे, दस्तखत नहीं कर सकते हैं, लिख नहीं सकते हैं। हाँ, राइटिंग उनकी अच्छी नहीं थी, ये दूसरी बात है, लेकिन लिखने पढ़ने अक्षम नहीं थे। और उस समय इतने दिनों के बाद एक
तेज होते इसीलिए, जो तेज होंगे इसीलिए बैंक में नौकरी मिली।
बैंक, मैं इसीलिए तो नौकरी मिली बैंक में, नहीं उस समय की, उस समय तो हाँ, इस समय से भी ज़्यादा नौकरियां बड़ी वो होती थी, बड़ी सख्त होती थी। और बिना।
तो ये हैं हमारे साथ महंत नरे दिवंगत महंत नरेंद्र गिरी के मामा और मामी जी, जो उस दावे को झुठला रहे हैं जिसमें ये कहा जा रहा था कि महंत नरेंद्र गिरी बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं थे, वो अपना नाम तक नहीं लिख पाते थे, दस्तखत ठीक से नहीं कर पाते थे। इनका ये दावा है कि उन्होंने इंटर तक की पढ़ाई की थी, हालांकि इंटर की डिग्री वो नहीं ले सके थे, पढ़ाई पूरी नहीं हो पाई थी क्योंकि उन्हें बैंक में नौकरी मिल गई थी। बैंक ऑफ बड़ौदा में वो क्लर्क के पद पर थे और पढ़ाई के दौरान बेहद टैलेंटेड थे वो। कैमरामैन रोहित श्रीवास्तव के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, प्रयागराज।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।